हलो फ्रेंग्स वेलकम बैक टू एवर्ग्रीन बुटीक और आज मैं आपके लिए लेके आई हूं शिफॉन टू पीसेज और फुल रेशियम थ्रेड वर्क यह कंप्लीट थ्रेड वर्क है रेशियम वर्क है इसमें बिल्कुल जरी सीक्वेंस नहीं यूज हुआ है बहुत ही प्यारा क्लेक्शन है सेट वाइस पीसेज हैं अभी किसी को भी ओडर करना है तो इस्क्रीन शॉट्स लें और वाट्सेप नंबर पर सैंट कर दें वाट्सेप नंबर आपको सामने स्क्रीन पर शो जाएगा और डिस्क्रिप्शन में भी रहता है मोड़ पेमिंट है गूग दिखान सेटवर गरण वाट्सेण आपको नेक्स्ट वीडियो की नौटिफिकेशन easily मिल जाएगी जो भी मैं वीडियो उपरोट करूंगी उसको को नोटिफिकेशन मिल जाएगा तो चलिए हम मैं आपको जल्दी से दिखाना शुरू करती हूँ इसमें आपको शशरट क का बैक फ्रंट का स्लीव का दुपटे का स्टाफ मिलेगा और सभी सेट वाइस है एक पीस आए थिक मिक्स होके आ गया है सिंगल में बागी के सारे सेट वाइस पीसी तो जो मैं आपको एक एक करके दिखाऊंगी सबसे पहले मैं आपको यही दिखाती हूँ यह बहुत ही लाइट सा पिंक कलर है यह देखें यह अन्यान कलर भी कह सकते हैं लाइट वाला कि शोट की लैंद मैं आपको बता दूंगी क्योंकि उसमें कुछ पीसे आते हैं जो काफी लैंदी होते हैं और कुछ नॉर्मल हाइट के होते हैं कि किसी को ऐसी लैंद चाहिए होती है फोटी एट फोटी नाइन तो उन लोग के लिए शोट रहा जाता है यह अधिर्वाइस इसकी लांट मैं मेजर करी रही हूँ आप लोग के सामने कि जो भी लैंध रहेंगी मैं बता दूंगी यह मैं बॉर्डर तक मेजर करी हूँ उपर से तो यह 45 और जो प्लेन इस्टफ तक है वो 48 आ रही है लेकिन जो एम्रोइड बॉर्डर है तो वो 40 45 तक आ रहा है क्योंकि यहां से आप आरका करा लेंगे बॉर्डर तक यह फोल्ड करा लेंगे तो 45 तो यह 43 तक तो इसली स्टे पाइन रेशयों वोक है बहुत ही खुबसूरत एम्रोइडरी है फ्रेंट साइट पर बूटे आ रहे हैं विर्ड बहुत अच्छी है एक शोट की मैं विर्ड मेजर कर दे रही हूं सारी यही हाइट लेंद की शोट होंगी एप्रोक्स 45 एम्रोइडर तक और फॉल लेंद 48 तक ही होगी फिर भी किसी को ओडर करने से पहले लेंद विर्ड मालूम करने है तो आप लोग मुझे वाट से पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं इसके विर्ड आ रहे हैं 40 तो यह 80 साइज हो गया सोचियो स्लीव जलग है इसकी फिर यह शोट का बॉडर आ गया और अब आप बैक स साइट का बॉडर है और बैक साइट पर बूटे आ रहे हैं इस तरह ठीक है यह इसकी स्लीव है यह दोनों स्लीव का स्टफ हो गया और यह दुपट्ट्टा है फुल जाल वॉर्क में दुपट्ट्टा है यह पुरा रेश्यम वोक है तो साइड लैंध वाइस बॉडर आए यह दिखें यह आपको बॉर्डर शोर रहोगा थोड़ा डिफ्रेंट दोनों तरफ आ रहा है यह बॉर्डर बीच में पूरा जाल वर्क आ रहा है रेश्यम से यह सब जाल वर्क है और एक बार अगर में दुपट्टी की भी लैंट आपको बता देती हूं हमें मेजरी कर देती है अचली मेपास मेजर करने के लिए है इसमें दुपट्टा डाइमीटरी है यह सूट नंबर वन हो गया अब इसी के मैं आपको शेड दिखा रही हूं यह दिखें यह लाइट ग्रे शेड है और इसके उपर जो thread वॉक्क हो रहा है, रेशियम ठेड वॉक्क वो rust कलर और green कलर से हो रहा है लाइट ग्रे कलर है, शूर्ट के उपर बाॉर्डर चे कर लें, उपर तक सब यह बूटी आ रही है, नेकलाइट के उपर इम्रोईडरी है और शेट के बैकसाइड के ऊपर बॉरडर आ रहे हैं और बैकसाइड पर बूटी है यह पर रिजाइन होगया अब हर पर स्लीव का स्टफ आपको अलग से दिया होगा यह स्लीव इसमें एंप दूप shrinking यह लिए बॉड़र व्रperformance बॉटी है आरेए स्लीप पर बहुत ब्राट बॉर्डर नहीं है यह तो पटे पर देखें लैंध्वाइज बॉर्डर है इस तरह टू साइड लैंध्वाइज आ जाएगा इस तरह से पूरा बीच में सब यह रेशम से जाल वर्क है मल्टी कलर रेशम है मौफ कलर है रस्ट है महदी ग्रीन कलर इस तरह के शेड्ड यूज हुए है एमरोईड्री में तो यह लाइट ग्रे कलर हो गया है अभी मैं इसे भी लग रहा है कलर कंट्रास्ट आप चेक करें डिजाइन एकदम न्यू है यह बॉडर आ गया बूटी आ रही उपड़ तक निकलाइन पर एमरोईड्री है यह इस तरह से अमरोईड्री है बहुत फाइन एमरोईड्री है मैं आपको बहुत खरीब से दिखा रही हूं और यह का बॉर्डर आ गया बैक साइब पर बूटे हैं कि इसकी वी स्लीप का स्टफ बिलकुल अलग दिया वह है यह स्लीप है अब मैं दुपट्टा और उपिन करके आपको दिखा देती हूं यह दुपट्टा है इसमें ब्लू कलर आ रहा है फिरोजी कलर है पीच कलर महंदी ग्रीन रस्ट कलर एमरोईडरी में आप रेश्यम के कलर देख सकते हैं बहुत ही प्यारी कलर यूज हुए हैं यह देखें बहुत ही खुब्सूरत लग रहा है तो इस तरह से यह सारे हो गया है डिजाइन नमबर वन का अब यह फिरोजी कलर है यह सी ग्रीन सा शेड है शेड नमबर फोर हो गया है यह स्लीव्स है बैक साइड अलग इसका रखावा था मैं भी आपको शो कर दे रहे हूं यह बैक साइड पर बॉर्डर आ रहा है बूटी आ रही है इसी तरह फ है यह प्रण। साइड है यह देखें यह पर अगरत हैभी एम्रॐिडे कोगि Sir, इस स्लीव जा गए अब एसका दुपंटा देखिया प्यud बहुत एबूइड़ है डूपटा है पर लाइट वेटड है बहुत फाइन इम्रोईडरी है पूरे शूट के उपडर यह दिखें इस तरह से यह दूपटी पर एम्रोईडरी है है पूरे रथी का इम्रोईडरी आ गई यह मैं आपको खरीब से भी दिखा दूँ बहुत फाइन एमरोईड रहे है तो यह शेड नमबर फोर हो गया है अब यह दिखे यह गोल्जन कलर है इसके उपा मरून रैड कलर से वर्क हो रहा है रेश्यम से वर्क है यह बैक साइट का बॉर्जर है उपर तक बुटी आ रही है यह फ्रन्ट साइट का बॉर्जर है और यह निकलाइन आ गया यह स्लीव जा गई इस तरह और यह दुपट्टा कि देखें दुपट्टा कितना खुब्सूरत लग रहा है बहुत ही प्यारे रेश्यम के कलर यूज हुए है एम्रोईजी के लिए बहुत हैलाइट कर रहे है यह सारे थ्रेट इसके उपर मैं थोड़ा खरीब से भी आपको ऐसे डबल करके शो कर रहे हूँ यह देखें बहुत फाइन एम्रोईजी है सारी ही पीसिस के उपर तो अभी मैं इसे साइट कर रहे हूँ अब यह दिखें यह डाक ग्रे कलर है इसके में पास और भी पीसिस है अब मैंने आपको डिजाइन दिखा दिया है मैं ऐसे ही शोर्ट ओपिन करके डिजाइन आपने चेक कर लिया आप ओडर है निकलाइन है स्लीब्स और यह दुपट्टा इसके आई थिंग में पास 10-12 शेड्स है अब यह बागी के मैं आपको ऐसे ही शोर्ट कर दूँगी यह दिखिए यह दुपट्टा आगया यह डार्क ग्रे कलर है ठीक है अभी फिर इसे मैं साइट कर रही हूँ अब यह दिखिए यह लाइट ब्राउन कलर बिस्किटी कलर भी बोलते हैं सब तो यह वो शेड्स आगया अभी मैं शोर्ट आपको दिखा दे रही हूँ किस तरह से शोर्ट है यह देखिए ब्लू है फिरोजी सी ग्रीन से इस पे रिशिम से एम्रोईडरी है इस तरह और अब दूपटा चेक कर ले मैं शोर्ट का फ्रण्ट और दूपटा उपिन करके आपको दिखा रही हूँ ठीक है तो यह लाइट ब्राउन हो गया यह अनियन कलर है यह अनियन कलर है डाक अनियन कलर अभी सबसे पहले वाला जो दिखाया था वो लाइट था थोड़ा बिल्कुल पिंक टाइप शेट था यह एकदम प्याजी वाला कलर आ रहा है इसका आप दुपट्टा देखें कितना खुबसूरत लग रहा है यह इसका दुपट्टा आ गया अब यह देखें क्रीन शेड आ गया पिस्ता ग्रीन कलर है इसके एपर दिखिए और इंज कलर और पिंग लाइट पेंट कलर से रिश हम से वर्ण हुआ है और अब मैं आपको इसका दुपटा दिका रही है जिस पर पोप्ल कलर पिंक टलर और और इंज कलर से रिश्यम से वर्क है इस तरह एक शेड़ और है इसका यह लास्ट शेड़ है बहुत लाइट ब्राउन कलर है यह स्किन कलर समझ लीज़े यह स्किन कलर है एक्जेक्ट यह बॉजर आ गया निकलाइम के उपर वर्क आ गया और अब मैं आपको दूपटा शो कर रहे हूँ यह दिखें वाइट कलर रेड महदी ग्रीन मरून कलर से रेशियम से इसके उपर एमरोईजी हुई है टूसाइड लेंथ वाइस बॉजर है स्लीप्स तो सब में अलग है ही तो यहां डिजाइन नंबर वन मैंने आपको पूरा दिखा दिखा दिए सारे शेड दिखा दिए जल्दी जल्दी करके तो अब मैं आपको दूसरा डिजाइन दिखाना शुरू करती हूँ यह देखें यह वाइट कलर आ गया है यह भी कंप्लीट रेश्यम वोक है इसमें दामन पे वर्क आ जाएगा और उपर तक बूती है अभी जो डिजाइन मैंने आपको शो करा था वो बॉडर था और नेकलाइं था गला और दामन था इसके उपर ब्रॉड बॉडर है दामन पे और उपर तक सब आपको यह बूती मिल जाएगी वर्क आप चेक कर लें यह मैं आपको फ्रंट साइड दिखा रही हूं यह दिखें यह फ्रंट साइड के उपर सब यह इस तरह से एम्रोईज्य हो रही है रेश्यम से एम्रोईज्य बिलकु सीक्वेंस जरी नहीं आपको बता दे रही हूं क्योंकि यह डिजाइन दोसरा स्टार्ट हो गया अब इससे पहले एक डिजाइन था तो मैंने एक ही सूट आपको मेजर करके बता दिया था कि लैंट का क्योंकि ज्यादा इश्यू रहता है कि लैंट शॉर्ट है देखें प्लेन स्टब तक तो 46 आ रही है लेकिन जहां एम्ब्रोइडरी आ रही है तो 43.5 है तो बहुत शॉर्ट नहीं है और इसमें आप कुछ भी बॉर्डर भी आड़ अप कर सकते हैं तो 45 तक हो सकती है फिर भी मैं आपको लैंट सब की बता रही हूँ अच्छे से फ्रेंट बैक दिखा रही हूँ तो आप लोग देखें फिर ओड़ा करें फिर उसमें कोई डाउट नहीं रहा जाता है यह बैक साइड है देखें बैक साइड पर यह वारी एक साब बॉडर है बहुत ही कुप स यह स्लीब्स है और अब आप इसका दुपट्टा देखें इसका दुपट्टा भी बहुत ही खुबसूरत है फुल जाल वर्क में दुपट्टा है यह देखें लैंट वाइस आपको ऐसे बॉडर शो रहा होगा यह टू साइड लैंट वाइस बॉडर आ गया और बीच में पूरा यह सब जाल वर्क है इस तरह है यह दिजाइन नमबर टू का शेड वान हो गया है अब इसी में मैं आपको यह वाइन कलर दिखा रही हूं कलर बहुत प्यारे-प्यारे हैं डिफ्रेंट से कलर हैं और डिजाइन भी बिल्कुल नियू है और रीजनेबल प्राइज मे बिल्कुल सेल प्राइज वाला आपको प्राइज मिल रहा है यह दिखें यह फ्रेंट साइड और उपर तक सब यह बूटी आ रही है यह बैक साइट में बॉडर आ गया बूटी आ गई यह स्लीव्ज आ गई और अब आप इसका दूपट्टा देखिए यह दूपट्टा है तो अभी मैं इससे भी साइट कर रही हूँ यह वाला गई कलर था कि कुछ मूफ कलर टाइप है अभी पहले शोट दिखा देती हूं यह शोट का फ्रांट साइड है यह फ्रांट साइड है उपर तक सब बूटे आ रहे हैं यह बैक साइड स्लीव्स अलग से आएगी सभी में स्लीव्स अलग से आएगी तो यह ट्रिपल एक्सल फोर एक्सल तक भी इजीली स्टेज्ड हो जाएगा विर्थ काफी अच्छी है यह दुपट्टा फोल रेशम वोक में हैवी एंब्रोईडेट दुपट्टा वहती फाइन एंब्रोईड्री है सारी पिस्स पर अब इसका मैं आपको और शेट दिखा रहे हूं अच्छे यह दिखें से दूसरा है सॉरी अच्छी यह ब्लैक शेड आ गया ब्लैक देखें ब्लैक इतना खुब सुरत लग रहा है कि यह देखें यह ब्लैक का फ्रेंट साइड है और यह सब उपर तक बूटी आ रही है ब्लैक के उपर फिर ये बैक साइट के उपा बॉर्डर आ गया बुटी आ गई इसमें भी स्लीव्ज अलग आएगी ये स्लीव्ज और अब ये दुपट्टा देखें ये दुपट्टा है बहुत ही खुबसूरा दुपट्टे सारी ही सूट्स के और एम्रोईड्री आप कहीं से भी देखेंगे एकदम इविन एम्रोईड्री है सब जगाए एक सी तो ये ब्लैक हो गया है अब इसमें ये शेड देखें आप ये ब्लू है कुछ पिकॉक ब्लू टाइप शेड है डिफरेंट साब ब्लू है अभी मैं इसे आपको उपन करके दिखाती हूँ डिजाइन सभी का सेम है तो आपको मैं फ्रेंट साइट से ही दिखा दे रही हूँ देखें ये फ्रेंट साइड है उपर तक ये सब बूटी है और ये फिर देखने चालें बैक साइड का बॉडर और बैक साइड पर भी बूटी है क्योंकि अभी सेम ही डिजाइन चल रहा है तो सभी का पैटर्न सेम होना है ये स्लीव से बाइक साइड बॉडर आ जाएगा फिर बूटी आ जाएगी और अब आप दुपटा देख लें ये दुपटा आ गया अब एक और है इसमें शेड में बो दिखा रही हूँ आपको ये देखें महंदी ग्रीन कलर है ये देखें उपटा तक साब बूटी है और ये फिर बैक साइड आ गया और इसकी स्लीव ये स्लीव आ गई बहुत बारीक सा बॉटर है फिर बूटी आ रही है अब मैं आपको दुपटा शो कर रही हूँ ये महंदी ग्रीन कलर है ये दुपटा है यहां से आप स्क्रीन शोट ले सकते हैं तो ये पूरा रिजाइन मैंने आपको इस वाले सेट का शो कर दिया है अब मैं आपको दूसरा रिजाइन दिखाना शुरू करती हूं ये स्काइब ब्लू कलर है ये भी फॉल रेश्यम वोक में आज सारे रिजाइन रेश्यम वोक में मैं आपको दिखाने वाली हूं ये बैक साइट का बॉर्डर और बूटी आ गई और फ्रेंट साइट के ऊपर भी आपको नेक्ट लाइन मिल जाएगा और दावन का बॉर्डर है ये दिखें और इस तरह बूटी है ये भी 42 साइज तक हो जाएगा इस टीज मैं इसके लैंट एक बार मेजर कर दे रही हूं वो ही है प्लेन इस टक तक 46 है और एमरोड़ेट बॉर्डर तक 43.3 आ रही है ये स्लीब्स है इसकी और अब आप दुपटा चेक कर लें ये हैवी जाल में दुपटा आ गया रेशम वोक में ये डिजाइन नमबर 3 है लैंट वोईस टू सैड इस तरह बॉडर है ये देखें और बीच में पुड़ा ये जाल वोक आ रहा है पुड़ा रेशम वोक है ये ये देखें तो ये डिजाइन नमबर 3 का शेड वन हो गया है इसमें भी बहुत ही खुब्सूरत खुब्सूरत शेड है ये ग्रे है डाक ग्रे कलर है ये लाइट ग्रे नहीं है ये फ्रेंट साइट का बॉड़र है फिर ये निकलाइन आग गया और फिर ये बैक साइट का बॉडर कलर कंट्रास्ट बहुत प्यारे हैं सारी ही सूट्स में जो लिए है रेशम के शेड बहुत अच्छे लिए हैं सारे ही सूट्स के अंदर यह कोई भी सूट है वो color contrast से ही अच्छा लगता है जब color contrast अच्छे use होंगे तो वो suit भी अच्छा लगता है तो यह वाली suits में सब ही में thread work, ratio work जो भी लिया है बहुत ही अच्छे लिया है यह देखें आप इसका color contrast देख लिजे, ratio work चेक कर ले two side length wise border है, बीच में पूरा जाल work आ रहा है ठीक है तो अभी मैं इसे भी side कर रही हूँ, यह dark gray color था अब यह blue shade आ गया, blue में दो है, मेरे पास आज same design में पर ratio का जो color आना है वो different है बिल्कुल अलग-अलग color के रेशम से work हुआ वा है यह इसके border आ गया, उपर तक बूटे भी आ रहे है, neck line के उपर भी work आ रहा है सभी pieces का chiffon stuff है, shirt, दुपटा, sleeves सब chiffon stuff है unstaged pattern है, free size है दुपटे पर land wise two side border आ रहे है, बीच में पूरा जाल work है, सभी का यही pattern भी है चले यह blue shade था, इसके उपर sky blue हो गया, mauve color हो गया, महदी green, yellow इस तरह के रेशम से work हुआ वा था अब जो दूसरा वाला blue है, मैं वो भी आपको अभी इसी के साथ दिखा देती हूँ इस पर देखे, pink color और red color से work है यह निकलाइन है और अब आप इसका दूपटा चेक करें, design सेम है इस पर red और pink color हाइलाइट कर रहा है और अब इससे पहले वाले के उपर mauve और sky blue color के flowers थे इस पर pink और red color के flowers हैं, बाकि सब सेम है ठीक है तो यह blue में दूसरा shade आ गया अब यह onion color है सब original pieces है, यह border आ गया यह nickel line है, back side पे भी border है यह back side का border है, उपर तक सब गुटी आ रही है और यह सब आज आपको एकदम जैसे पहले मैं sale price में आपको डाल रही थी, उसी price पे आपको यह set wise भी मैं new stock लाई हूँ, वो भी उसी price पे देने वाली हूँ यह दिखें, यह lengthwise border बीच में सब जान वर्ख और यह इसकी sleeves आ गई, और सब sleeves का stuff एकदम equal है, कुछ ऐसा नहीं है कि खराब कपड़ा मिल रहा है, कम जादा है, कुछ है, सब बहुत एकदम accurate है, सब चीज बहुत अच्छी है अब यह last वाला आपको यह golden में shade दिखा रही हूँ बहुत अच्छा color है यह भी यह देखें कितना खुबसूरत लग रहा है वीडियो का तो मैं नहीं कह सकती हूँ, अभी मैं बनाई रही हूँ, लेकिन एक्चर में मैं बना रही हूँ, मेरे सामने पीसे से तो बहुत ही खुबसूरत है यह देखें आप फिरोजी, red, mehdi, green, peach और कुछ यह light rust सा color है बहुत ही खुबसूरत लग रहे है, सारे color contrast बैक्साइट पे भी बूटे आने हैं, ऐसे निया, front पे ही है, सभी पे border और बैक्साइट पे बूटे है नहायती हसीन सूट है, और गौडी भी नहीं है, चुबने वाले नहीं है आप easily carry कर सकते हैं, बहुत ही durable pieces हैं यह खराब भी नहीं होना है, एम्रोईजी बहुत fine, बहुत गफ एम्रोईजी है यह देखें, बैक्साइट से बहुत ही fine एम्रोईजी हुई भी है, बहुत खुबसूरत इसका दुपट्टा आप देखें कितना खुबसूरत लग रहा है टू साइड लेंटवाइस बॉर्डर है, सभी की तरह बीच में पूरा जाल वर्क आ रहा है तो अब यह शेट मतलब यह डिजाइन खतम हुआ यहां, अब मैं आपको दूसरे डिजाइन दिखाना शुरू करती हूँ इसमें सबसे पहले मैं आपको डाक गोल्डन शेट दिखा रही हूँ डाक गोल्डन में आज में पास दो कलर हैं, पर त्रेट क्रिशम का डिजाइन चेंज हो जाएगा यह दिखें, इसमें इस तरह से है इस वाले डिजाइन में आपको शेट में कोई बाउंडेशन नहीं है, जैसे कि मैंने बताया था कुछ पीसिज में 43-45 तक शेट की लेंथ हो जाएगी और कुछ में ऐसा है कि आप अपने अकॉर्डिंग कितनी भी कर सकते हैं तो यह लास्ट वाला डिजाइन में कुछ इश्यू नहीं है, लेकिन इसकी विर्थ में आपको बता दू, क्योंकि जो लेंदी होते हैं तो उसमें विर्थ का बाउंडेशन रहता है एस सच कोई बाउंडेशन भी नहीं है, यह 28 है, 27 है वेर्थ इसकी और लंबाई तो काफी है, स्लीवस साइड में दीवी है, देखें बैक साइड के उपर बुटा आ रहा है, तो 27 साइज भी काफी अच्छा साइज हो गया, यह बैक साइड के बुटे आ गये और यह फ्रेंट साइड हो गया, पूरा रेश्यम से जाल वर्क है, मैं थोड़ा करीब से दिखाऊं, देखें आप गोल्डन के उपर गोल्डन सैल्फ थ्रेट से रेश्यम से वर्क आ रहा है, तो यह फ्रेंट साइड हो गया है, स्लीव साइड में दीवी है और दुपटा इस तरह से, जाल में ही रेश्यम से ही अम्रोइडरी है, यह दुपटा आ गया, पीछ कलर मरून और महंदी ग्रीन कलर से इस पर अम्रोइडरी हो रही है, तो यह डिजाइन फॉर्थ का शेड वन है, अब इस ही कमें आपको आगे के शेड दिखाना शुरू करें, यह दिखें फिरोजी कलर है, यह शोट का फ्रंट साइड है, साइड में स्लीव का इस्टफ है, बैक साइड में बूटे हैं, इस तरह, और यह दुपट्टा आ गया, फुल जाल वोक में दुपट्टा है इसमें, कॉंट्रास्ट में दुपट्टा है, पीच मरून और थोड़ा लाइट ब्राउन कलर है, यह इस तरह से रेशम वोक में ही दुपट्टा आ रहा है, अब यह देखें, क्रीम कलर हैंगे, इसका भी सेम ही डिजाइन है, फ्रंट साइड के ओपर फुल जाल वोक है, बैक साइड पर बूट्टी आएगए, और स्लीव्स पर बूट्टी आ जाएगी, यह फ्रंट साइड का वोक हो गया, लैंथ फुल हो जाएगी, साइड में स्लीव्स है, और यह दुपट्टे का डिजाइन आ गया, यह क्रीम कलर हो गया है, यह ग्रे कलर है, यह देखें, ग्रे के ओपर थोड़ा ब्लूइश ग्रे कलर के रेशियों से एमरोईजी है, यह देखें, फ्रंट साइड हो गया है, और साइड में ऐसे ही बुटे आ जाएंगे, यह ब्लूइश ग्रे कलर का रेशियों है, दुपच्चे के उपर कंट्रास्ट है, पीच, महन्दी, ग्रीन और मरून कलर से, यह दुपच्टि के उपर सब वर्क हो गया, और कलर आप चेकर लें, लैंट वाइस टू साइड इस तरह से बॉर्डर आ जाएगा, बीच में फुल जाल वर्क है, बहुत फाइन एम्रोईडरी है, तो यह ग्रेशीड हो गया है, यह देखें, गोल्डन शेड है, इसमें आपको जो देखें, मैंने सबसे पहले गोल्डन दिखा रहा था, उसमें महन्दी ग्रीन कलर था, पीच और मरून के साथ, इसमें कुछ मॉप सा कलर आ रहा है, बस यह फर्क है, दुपट्टे में बेजाइन एकदम सेम है, पैटर्न भी सेम है, यह आप वर्क चेक कर लें, यह फ्रन्ट साइड के उपर वर्क आ रहा है, साइड में स्लीव्ज है, ऐसे ही बैक साइड के उपर है, अब आप इसका दुपट्टा देख ले, पुरा रेश्यम वोक में इस तरह से दुपट्ट अगता है तो कि या लाइस्ट सूट हो गया अभी किसी को भी आडर करना है तो प्लीज स्क्रेंशॉट्स लें और वाटसप पे सैंड कर दें फोसीप नमबर आपको सामने इस स्क्रेंपर पर शो रहोगा और डिस्क्रिप्शन में भी रहता है मोज आफ पेमेंट मैंने बता दिया है किसी को कोई भी फॉर्द्र कॉईरी करी है तो आप वाट्सेट पर कॉंटेक्ट कर सकते हैं एंड थैंक यू पर वाचिंग एबर ग्रीन बुटीक टे कियर अलाहफेज